दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं इस वीडियो में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो आपके रीट के सिलेबस के अंदर है। और इसके अलावा Rajasthan high court LDC exam के लिए भी इंग्लिश के इस टॉपिक में आप वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन सीख सकते हैं। तो पहला हमारा देखिए, पहला हमारा वर्ड है Atheist, जिसे हम कहते हैं नास्तिक हिंदी में। सेंटेंस क्या है देखिए, a person who does not believe in the existence of God. जो ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता वो कौन है? नास्तिक, जिसे हम कहते हैं Atheist. अगला वर्ड है Autocracy. Autocracy को बोलते हैं हिंदी में निरंकुश राज्य शासन। Government by one man who has unlimited power. Unlimited power जिसके पास सेंट्रलाइज्ड हो पूरी गवर्नमेंट की, एक ही आदमी के पास, तो उसे क्या कहते हैं? Autocracy कहा जाता है। आगे देखते हैं, आगे है Autocrat, इसका मतलब होता है निरंकुश। मीनिंग क्या है? A person who rules without consulting the opinion of others. दूसरों के ओपिनियन को बिना कंसल्ट किए जो शासन करता है उसे कहते हैं निरंकुश। ये देखिए Autocracy और Autocrat, यानी Autocracy तो एक शासन व्यवस्था का नाम है और Autocrat वो है जो शासन को कर रहा है। उसके बाद हमने आस्तिक नास्तिक वाला भी यहाँ पर सीखा। आगे देखते हैं, अगला है Arsenal. Arsenal को बोलते हैं हथियार घर। मीनिंग इन इंग्लिश क्या है? A place where weapons and ammunition stored. जहाँ पर हथियार गोला बारूद रखे जाते हैं उसे क्या कहते हैं? Arsenal. उसके बाद देखिए Allegory, जिसे हम कहते हैं रूपक। A story in which story in which ideas are symbolized as people, इसे हम कहते हैं Allegory, रूपक। आगे हम देखिए Aristocracy बोलते हैं A Government run by the nobility और the rich and the elite people, उसको बोलते हैं Aristocracy. उसके बाद है Autobiography. Autobiography को हम बोलते हैं हिंदी में आत्मकथा। सेंटेंस क्या आ सकता है आपके एग्जाम में? A life story of a person written by self. किसी भी आदमी के जीवन की कथा जो उसने खुद ने लिखी है, ध्यान रखना, Autobiography. उसके बाद Avairy, जिसको हम कहते हैं पक्षीशाला, यानी पक्षियों का घर। Large cage or building for keeping birds. Birds को रखने के लिए जो बड़ा पिंजरा है या कोई बिल्डिंग है जहाँ पर बहुत सारे पक्षी हैं, तो वहाँ उसे कहते हैं Avairy, पक्षीशाला। उसके बाद है Analgesia, जिसे हम कहते हैं पीड़ाहर। Loss of ability to feel pain while still conscious, जिसे दर्द का महसूस ना हो, अगर वो कॉन्शियस है तब भी उसे क्या कहते हैं? Analgesia.
उसके बाद है Altruist, जिसे हम कहते हैं परोपकारी, a person who thinks unselfishly for other, जो दूसरों के लिए बिना किसी स्वार्थ के सोचता है उसे हम कहते हैं Altruist. हमारा है अगला Anarchy. Anarchy को बोलते हैं अराजकता, The absence of government in a country, जहाँ पर किसी प्रकार की Government ना हो, कोई शासन व्यवस्था संभालने वाला ना हो, उसे हम कहते हैं अराजकता। उसके बाद है Accessible, जिसे हम कहते हैं प्राप्य, objects having life in them, objects having life in them, उसे हम कहेंगे Accessible. ये हमने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन सीखे। आप इससे आपके एग्ज़ाम में आपके लिए बहुत हेल्प करेंगे। और भी मैं नोट्स लेकर आऊँगा जो आपके English में आपके लिए काम आए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। ऐसे ही शानदार वीडियो आपके मिलते रहेंगे। Thank you to all.